नमस्कार सभी को। आज हम हिंदी व्याकरण के कुछ बिंदु पर अध्ययन करेंगे। सबसे पहला बिंदु लेते हैं शब्द, यानी कि शब्द किसे कहते हैं। तो देखिए, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्दों का वर्गीकरण किया गया है चार आधार पर। नंबर एक, प्रयोग के आधार पर। नंबर दो, रचना के आधार पर। नंबर तीन, उत्पत्ति के आधार पर। और नंबर चार, अर्थ के आधार पर। हम देखते हैं कि प्रयोग के आधार पर दो प्रकार से, यानी कि विकारी शब्द और अविकारी शब्द। ऐसे ही रचना के आधार पर तीन प्रकार से, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। उत्पत्ति के आधार पर पाँच प्रकार से, तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, विदेशी शब्द, देशज शब्द और संकर शब्द। ऐसे ही अर्थ के आधार पर तीन प्रकार से, विलोम, पर्याय, अनेकार्थी शब्द आदि। आइए हम सबसे पहले जानते हैं प्रयोग के आधार पर विकारी शब्द, यानी कि विकारी शब्द क्या है। विकारी शब्द को जानने के लिए सबसे पहले हमें देखना है कि विकारी शब्द क्या है या ये किससे बना है। तो हम देखते हैं कि जो विकारी शब्द है वो विकार से बना है और विकार का मतलब होता है बदलाव, यानी कि जो जैसा है वैसा ना रहे, अर्थात ऐसे शब्द जो अपना रूप बदल लेते हैं, जिनमें परिवर्तन आता है, वे विकारी शब्द कहलाते हैं। हम देखते हैं कि शब्दों में अपने आप कोई परिवर्तन नहीं आता, शब्दों में परिवर्तन आने का भी कोई ना कोई कारण जरूर होता है। तो देखिए, विकारी शब्द में परिवर्तन आने का कारण लिंग, वचन, काल, पुरुष के आधार पर ये शब्द हैं वो बदल जाते हैं। इसको समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं और जान, जानने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, यहाँ मैंने उदाहरण लिया है कि मेरा अच्छा लड़का निकट बैठा है। अब हम इसमें देख रहे हैं कि मेरा शब्द है वह क्या है, सर्वनाम। अच्छा शब्द यानी विशेषण, लड़का संज्ञा और बैठा शब्द है वो है क्रिया। अब इस वाक्य को हम देखते हैं कि यहाँ पर हम लिंग बदल कर देखते हैं। जैसे लड़का का हमने लिख दिया लड़की, तो पूरा वाक्य अपने आप बदल जाएगा। यहाँ पर हम मेरा अच्छा लड़की निकट बैठा है ये तो लिख नहीं सकते या कह नहीं सकते, तो हम क्या करेंगे, मेरी अच्छी लड़की निकट बैठी है। देखा हुआ ना परिवर्तन सर्वनाम संज्ञा विशेषण में। ऐसे ही हम इसको वचन में बदल के देखते हैं, यानी लड़का का लड़के करते हैं तो भी देखते हैं कि पूरा वाक्य है वो बदल जाएगा। यहाँ पर मेरा की जगह क्या आ जाएगा, मेरे, अच्छा की जगह अच्छे और बैठा की जगह बैठे, यानी कि मेरे अच्छे लड़के हैं वो निकट बैठे हैं। अब हम देख रहे हैं कि जो शब्द बदल रहे हैं, यानी कि चाहे सर्वनाम के आधार पर है, चाहे विशेषण है, चाहे संज्ञा है या क्रिया है, जो शब्द बदल रहे हैं वो क्या है, विकारी। और जो नहीं बदल रहे, यहाँ इस पूरे वाक्य में नहीं बदलने वाला शब्द है वो क्या है, निकट। ये ना सर्वनाम के आधार पर बदल रहा है, ना विशेषण के, ना संज्ञा के और ना क्रिया के। तो जो बदल गए वो हैं विकारी, और जो नहीं बदले वो क्या कहलाएंगे, अविकारी शब्द। यहाँ हम देख रहे हैं कि जो निकट शब्द है वो अविकारी शब्द है। तो कुल मिलाकर बात यह रही कि ऐसे शब्द जो लिंग, वचन, काल, पुरुष के आधार पर अपना रूप बदल लेते हैं वो क्या कहलाते हैं, विकारी शब्द। हिंदी में विकारी शब्द हैं वो चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण। इन चारों बिंदुओं के तहत हम सबसे पहले अध्ययन करेंगे संज्ञा, यानी कि संज्ञा शब्द है वो क्या है। संज्ञा सम प्लस ज्ञा, ज्ञा का अर्थ होता है जानना, यानी ठीक तरह से दुनिया को जानना। यहाँ संज्ञा का मतलब नाम है, नाम को ही संज्ञा कहते हैं। यदि नाम नहीं होता तो संज्ञा भी नहीं होती, या यूं कहे जो दिखाई देता है उसे हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर संज्ञा की भी परि संज्ञा को भी परिभाषित किया गया है। कुछ विद्वानों ने संज्ञा की परिभाषा दी है, जैसे किसी प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, भाव आदि को हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। अब कुछ उदाहरण के लिए हम देखते हैं नाम लिख करके, जैसे व्यक्ति, हम कुछ व्यक्तियों के नाम लिखते हैं यहाँ पर, सचिन, जवाहरलाल नेहरू, मोहन। ऐसे ही वस्तु, तो वस्तु के नाम देखते हैं, कलम, बोर्ड, पंखा, घड़ी और किताब। ऐसे ही स्थानों के नाम दिल्ली, जयपुर, पंजाब, नागौर। प्राणियों के नाम तितली, मछली, घोड़ा, हाथी। गुणों के नाम ईमानदारी, सच्चाई, होशियारी आदि। ऐसे ही भावों के नाम दया, करुणा, क्रोध, प्रसन्नता। तो अब देख रहे हैं कि किसी प्राणी का नाम, व्यक्ति का नाम, वस्तु का नाम, स्थान का नाम, गुण का नाम, चाहे भाव का नाम आदि है, वो क्या कहलाएँगे? संज्ञा कहलाएँगे। मुख्यतः संज्ञा के तीन प्रकार बताए गए हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि व्यक्तिवाचक संज्ञा है वो क्या है। व्यक्तिवाचक संज्ञा में किसी विशेष प्राणी, स्थान और वस्तु का ज्ञान कराने वाले शब्दों को हम क्या कहेंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा। यानी कि इसमें या तो कोई विशेष प्राणी या विशेष स्थान या फिर कोई विशेष वस्तु आदि का जो ज्ञान कराएँगे वे शब्द क्या कहलाएँगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा। या यूं कहें कि जो महान हो अर्थात पृथ्वी पर एक हो, वो किसमें आएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत। जैसे उदाहरण के लिए चेतक, अयोध्या, रामायण आदि। ऐसे ही दूसरा जो प्रकार है वो है जातिवाचक संज्ञा, यानी कि किसी वर्ग या समूह का बोध कराने वाले शब्दों को हम क्या कहेंगे? जातिवाचक संज्ञा। या यूं कहें कि जो भीड़ में रहता हो या ग्रुप में रहता हो या फिर समुदाय में रहता हो, वो क्या कहलाता है? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा की पहचान समुदाय से होती है, जैसे पशु, नगर, फल, फूल, पक्षी इत्यादि। ऐसे ही तीसरा जो प्रकार है वह है भाववाचक संज्ञा, यानी कि जिन शब्दों से किसी प्राणी या पदार्थ के गुण, भाव, स्वभाव या अवस्था का बोध है, बोध होता है, वह भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। या यूं यूं कह सकते हैं कि ऐसे शब्द जो आपको दिखाई न देकर केवल महसूस किए जाते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत। जैसे उत्साह, मनुष्यता, बचपन, मित्रता, दया आदि।